अब तक आपने देखा कि कैसे आँखों में सपने लिए कृष्णा दिन रात देख कर इंटरव्यू की तैयारी में जुटी हुई है एक तरफ जहां पिता विद्या कृष्णा का होसला बढ़ाते हैं वहीं दूसरी तरफ मा सरस्वती उसकी पढ़ाई को फिजूल मानती है यह देखिए पढ़ाई कर करके आँख के नीचे गढ़्धा पढ़ता जा रहा है अरे ऐसा सकल लेके साधी होगा इसका कृष्णा इंटर्व्यू के लिए निकलती है और पहुँशने की जल्दी में पिंटु सिंग की बाइक से टकरा जाती है कृष्णा दोड़ती भागती कलेक्टर आफिस पहुँशती है देर से आने के लिए कृष्णा को इंटर्व्यू देने से रोग दिया जाता है पर कृष्णा बिना किसी की परभा किये इंटर्व्यू कक्ष की और दोड़ पड़ती है अब आगे एड़, ए्र रोको शकण रिए कर एड़ आवपी कृष्णा है एवदबेज़ और एडिए इह का तमसा हुँए है सर ये देर से आई है सर इसका तो नंबर भी चला गया है हम ने मना किया मगर ये अंदर चलियाई सर हम देरे के लिए माफी चाहते हैं पर हमारा इंटर्यू देना बहुत जरूरी है आप सिर्फ एक मोका देजिए एक तो देर से आई दूसरा बिना इजाजद अंदर चलिया है उपर से ओर चलाए है आपको लगता नहीं है कि आपने नियम का उलंगन किया है सर गलती किये हैं तो सजा जरूर भूगतेंगे पर हम आपसे बिंती करते हैं कि आप हमारे इंटर्व्यू ले लीजिए फिर आप हमारे इस गलती के लिए जो भी सजा दीजेगा तो हमको मंझूर होगा बैठिए अरे बैठिए ना इदर उदर क्या ताक रही है तुम्हारा नाम कृष्णा राज भगवान सबको एक ना एक दिन जरूर मौका जेते हैं जरूरत है उस मौके के लिए तैयार है मिस किष्णा राज देखे आप से दो सवाल के जाएंगे आपको नमें से किसी एक का उत्तर देना है हम भी देखते हैं आप इतनी काविल है सर अगर आप आग्या दें तो हम दोनों सवालों का जवाब देना चाहेंगे अच्छ तो बताईए नीचे से यहां तक आने में आपने कुल कितनी सीडियां चड़ी सर नीचे से यहां तक आने में हम कुल 24 सीडियां चड़े हैं तो क्या तुम भागते हुए सीडियां भी गिन रही थी? सर एक-एक सीडिय हमारे लिए एक-एक मील के बराबर था इसलिए हमको याद है कि हम कितना सीडिय चड़े है आप सरकार की किनी पांच योजनाओं के नाम बताईए सरकेंडर सरकार या राज्य सरकार की योजनाओं? राज्य सरकार हमारा देश विभिनताओं से भारा हुआ है प्रशाशन चलाने के लिए आपको इन विभिनताओं की जानकारी होनी चाहिए या जानती आप इनके बारे में? सर सही कहा अपने हमारा देश विभिनताओं का देश है हमारे देश में अठाइस राज्य साथ केंद शाशित राज्य छेसो एक्तालीस जिला और पांच हजार ब्लॉक्स है हमारे देश में मुख्य रूप से साथ धर्म 232 जातियां, 22 भाषाएं और 700 मात्र भाषाएं बोली जाती है विभिनताओं से भरे इस देश में तीन हजार के करीम भूजन की प्रकार है चलिए बताएए अब बीडियो क्यों बनना चाहती है? मेडम, बीडियो बनने का मुख्य वज़ा ये है कि हम जरूरत मन और पीडित लोगों का मदद करना चाहते हैं सरकार की ये उज़नाओं को हम आम आदमी तक पहुचाना चाहते हैं विशेश कर महिलाओं और बच्चों तक हमारे यां महिलाओं का स्वास्त और शिक्षा आज भी चिंता का विशे है हम उस पर काम करना चाहते हैं ताकि हर महिला को सम्मान और अच्छा स्वास्त मिल सके अच्छा लेक्चर दिया आपने महिलाओं पर लेकिन पहले खुद का हालत तो देखिए पाओं में चपल नहीं है चेहरे पे बारा बज रहे अरे पहले खुद का उद्धार तो कल लीजिए प्रिष्णया राज आपने अभी महिलाओं के बारे में बताये आप खोद एक महिला है और एक गड़ी परिवार से आती है तो आपको क्यों लगता है कि आप प्रशास्वन अच्छी तरह चला सकती है सर हमारे पापा का मा से कामदनी आठ हजार रुपया है और हम अपने मा को आठ हजार रुपया में पुरा घर चलाते हुए देखे हम पांच बच्चों का पढ़ाई लिखाई से लेकर हम सबकी छोटी बड़ी जरूरितों को हमारी मा उसी अंदनी में पूरा करती है उनका व्यवस्था ला-जवाब है अगर अगर हम अपनी सिक्ष़ा किताबों से पाइं हैं तो जीवन का समध हमको अपने माता पिता से मिला है और उनको पूरा विश्वास है कि अपने शिक्ष़ा और समझ के सहारे अपने मा के तरह हमें एक अच्छा विबस्ता चला पाएंगे हमें तो ये मुम्किन नजर नहीं आता आप जिस वर किसे आती हैं वहां लड़कियों की शादी जल्दी कर दी जाता शाहिद ऐसा ही कुछ आपके साथ हो फिर क्या? चूला चौका और बाल बच्चे भला इन जिम्मेदारियों के साथ कैसे प्राशाशन चला पाएंगे आप? सर, सोच अगर सकारात्मक हो तो जिम्मेदारी उठाने की चंता बढ़ जाती है यहां बैठे आप लोग किसी के पती, पिता और मैडम किसी की मा या बहन होंगी लेकिन फिर भी आप लोग अपनी जिम्मेदारी बखों भी निभा रहे हैं हम भी आप लोगों से प्रेहना लेकर अपनी जिम्मेदारी को अच्छे तरह से निभाएंगे क्रिश्ना, आपने अपने वीडियो बनने की जो बज़ा बताई सिर्फ वही एक बज़े हैं, हमें तो यकिन नहीं होता है मैडम, हम अपना गरीबी का बात करके आप सब की सहानूबुती नहीं लेना चाहते हैं पर सच यह है कि हमारे परिवार से आज तक कोई सरकारी नोकरी में नहीं जा पाया है हमारे पापा एक मामूली काम करते हैं कमाने वारे पापा अकेले बड़ा सा परिवार काम करके हम अपने पापा की जिनमेदारियों को अपने कंधों पर लेना चाहते हैं अपने पापा का सपना पूरा करना चाहते हैं पलकों के नीचे बलती होई सपनों की दुनिया लेके चली जन ने कहां तू थम जाया ही मन वारा रही माना नहीं हारा नहीं बजना है मासम हमने लित जाएं अब अब चाह सकती है मिला है यकी जो बसे खुद से मिले परने उनने लगे चाहरों के खुलने लगे दस्ति पुलने लगे सांती बारा के असमा मैं अब सरु बिटिया क्रिशिना आगी कमाल करदी कृष्णा हर एक सवाल का ऐसा सठीक जवाद दी कि पूरा पैनल का बोलती बंद हो गया शाबाज कृष्णा अमको तुम पर कर्व है वेटा बहुत अच्छा इंटर्व्यू दी तुम खूब तरक्की करो अब अब अबलु जी थोड़ी देर में प्रिलिम का एक्साम का रिजल्ट भी आने वाला है आप चाहें तो रिजल्ट साथ लेकर भी जा सकते हैं ठीक है दूबेजी अब तो रिजल्ट लेकर रिजाएंगे अब आदे गंटे में आजाएंगे हम ज़रा पान खाकर आते हैं ठीक है एक काम करो तुम लोग क्लास में जाकर बैठो हम रिजल्ट लेकर राते हैं एक सकेंड पिंटू तुमना मोट साइकल यही छोड़ दो हम लेकर चले आएंगे तुम तेम्पो से सबको लेकर सेंटर चले जाएंगे हम आँ तुम टेम्पो से आँ टेम्पो से क्यों समस्या क्या है हम नहीं आए थे टेम्पो से जैसा कह रहे हैं वैसा करो ठीक है भीया आपका अधे सरांखों पे आप सब टेम्पों में बैठिये तुम रोज तुम रोज ऐसी सड़पे बेसोद हो के चलती हो या फिर आज इंटर्व्यू के लिए चलो अच्छे आज तुम्हारा मेनत सफल रहा है तुम्हारा तुम्हारा तुम्हार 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 हम भी देदेंगे पाटी बताइए यहां गाड़ी क्यों रुखवाए हैं जाट खाने के लिए आपको निखाना यह मार्केट का सड़क है यहां गाड़ी खड़ा करना मना है वो देखिए फ्रशासन का आदेश संदीब एक काम करो उस सरकारी आदेश को एक बोरा से ढग दो ना सरकारी आदेश दिखेगा ना मैडम को समस्या होगा आप इसको हलका में मत लीजिए वो सरकारी आदेश है हम लोग यहां नियम के विरुद खड़े है पिंटु सिंग तो यहीं काड़ी में बैठके चाट थाएगा ठीक है आपको नियम तोड़ना है तो तोड़िए जब पुलिस वाला बेच जद करके यहां से भगाएगा ना तभी आपको पता चलेगा एक्रिष्णु जुपकर ना क्यों चाट कमज़ा खराब कर रही है अज़ गाड़ी कोन खाड़ा किया है आप अए लिखता नहीं है तुमको टीना का चस्मा पहिने हो का उस सामने बोड पे इतना मोटा मोटा अक्षर में निखा है और तुमको दिखाई नहीं देता है चलो निकलो यहां से सिपाई जी अब हमसे बात कीचिए आईए ओ माराज आईए तो सही यह लिजे माराज लीजे लीजे ना और चाड भी जरूर खाईएगा गलत पहला गलती कि आप यहां गाड़ी खड़ा करवाए और दूसरा गलती अब आप इनको रिश्वत देकर कर रहे हैं और भाया आप आप यह नियम का बोड लगाते हैं और सिर्फ पचास रुपए के लिए उसी नियम को तोड़ देते हैं जल्दी करो यह यह टंपो किसने खड़ा किया है तुमको पता है ना कि पटना से सरकारी आयोग आया हुआ है इसको अभी के अभी तुरंद यहां से अठाओ जल्दी करो यह यह तंपो किसने यहां खाड़ा किया अरे हम बात कर रहे है को नो सनुवाई नहीं होगा एस पी साहे बेंबो बेट निकल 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 अरे भाईया यह यह आमरे चार्ट एरे क्या हुआ क्रिष्णा तेरा इंटभी हुआ के नहीं हुआ जिन्दगी में पहली बार इजजद का बताशा बन गया वो भी लड़कियों के सामने मैं जिके निकल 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 रहने बार दो सकतर्ट के हुआ करने प्रिलियम का रिजल्ट हागिया है और हमको यह बताने में बहुत खुशी हो रहा है कि इस सेंटर से पाँच स्टुदेंट्स ने प्रिलियम एक्जाम पास कर लिया और उसमें से तीन इसी क्लास में से है तो जो स्टुदेंट्स वीडियो का प्रिलियम एक्जाम पास किये हैं उनका नाम है आनन्द और राजेश कुमर और क्रिस्ट्राशन एड्रा ईसुच्णराचि क्रेश्ना राची अब जो स्टूड़न्स पास हो गए है उनके लिए खास सूचना ऐस वार आप लोंका प्रीलियम का रिजल्ट से आया है और रिजल्ट के साथ ही अपरो के मेंज के ऐक्ग्जम का डेट बह आगया अपर है अपरो का मेंज इक्ग्जम आग से एक सफबाद होगा अय है पर, सर ऐसे कैसे हो सकता है, मतलब तैयारी के मात्र एक सब्ता, सर हम हरा तो हाथ-बाओं फूल रहे है, परिशान होने का जरूरत नहीं है, आप लो काफी टाइम से तैयारी कर रहे है, बढ़ो, आम इसके लिए एक सुझाव देना चाहेंगे, शर्मा कोचिंग सेंटर में पि हो सके तो आप लोग खरीद लीजे, मेरे हिसाब से इससे आप लोग को तैयारी करने में बहुत मदद मिलेगा, आज के लिए इतना ही कल मिलें, भाईया फाल तुम्हें को बुला ली है, इससे तो बेहतर होता, मैट निशो देखाते है, चलो, क्रिशना, हमने शर्मा कोचिं सेंटर में बात किया है, बोल रहे हैं कि 2000 रुपे का कुछिन पेपर है, अगर हम 5 जन मिलकर लेंगे तो 15 रुपे का लगा देगा, बोलो लेना है, छोड़ो ना, किसे कह रहे हो, अब फीज का पैसा तो है इसके पास, मुफत में पढ़ रही है, अब ये 15 रुपे कहां से ल चलो कि लुपे का पैसका इसा सदो पास्तव है, अब ये, छोड़े ते आपको, ये तो कि आयो है, नहीं हम चले जाएंगे अरे गिफैट है, हम जानते आपको का जाना है कर दो कर दो कि अर्मा कोचिंग सेंटर ना हमारे रास्ते में पड़ेगा बैठिये छोड़ देते हैं नहीं हम अपके साथ नहीं जा पाएंगे क्यों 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 कि आप हेलमेट नहीं पहने हैं कि इस वक्त हमारे बास पैसा नहीं है लेकिन हमारे लिए ये कोचिंग बैंक बहुत जरूरी है क्या आप हमको दे चाते हैं हम आपको बाद में पैसा दे देंगे बाद में देंगे मतलब अगला गई हो क्या हम यह कोनों खैराद बाट रहे हैं में आप सरुब इमया में आप सरुब इमया झाल झाल प्रिल्लेम पास किये हैं तो ऐसे बोलो ना प्रिल्लेम पास किये हैं तो ऐसे बोलो ना कोश्चन बैंक चाहिए दो हजार काहिए दो हजार काहिए बगाद जी दे दीजिए इसको कोश्चन बैंक जी है गे लिजी है वे अंग दो हुआ हुआ है क्या हुआ है पार्ण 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 नहीं है लेकिन हमारे लिए ये कोशिंग बैंक बढ़ रूरी है क्या आपको दे चाकते हैं हम आपको बाद में पैसा दे देंगे बाद में देंगे मतलब पगला गई हो क्या हम यह कोनों खैरात बाट रहे हैं बात थे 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 सच में हमको इसका बहुत जरूरत है आप विश्वास करिये हम पैसा दे देंगे बस थोड़ा मौलत दे दिए सर हम आपको अपने घर का पता और फोन नंबर भी दे देते हैं हमारे पापा है ना उ हम इंके बाबुजी विद्या बाभु को जानते हैं वो तुन तुन अशन जी का गाम करते है क्ल Dark Heln 지금 हम ए उनसे परीशय है हमारा उन से परिचय है हमारा वर्ड़न करने जा रांड़ भागा. बगत जी. दे दी जिए इसको. ननिवाद से, ननिवाद. अले, सुनो! तुम्ने तु यह बताया नहीं, ऐसा कब तक दोगी? जी, वो तो तीन दिन में? ने, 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 वो सब नहीं चलेगा. अमको साम को च्छावजी तक पैसा चाहिए. तुम्ने ने, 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 ने हाँ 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 हाँ